जब आप 7 दिन बाद उसको कंप्लीट कर लोगे तो अपने आप को देखो कि मैंने जो टास्क दिए थे अपने आप को, 10 में से आपको जो नंबर देने हैं वो ये देने हैं कि 10 में से या तो 1 2 3 4 या तो 7 8 9 10, 5 और 6 नंबर को नहीं देना, क्योंकि आप काफ़ी लंबे समय से प्रैक्टिस कर रहे हो तो आप एवरेज तो बन ही चुके होंगे और एवरेज से ऊपर बनने की तैयारी करनी है। अब आपको ये करना है। और इस चार्ट के अंदर आप अपने कोच से मदद ले सकते हैं कि सर मैं ये चार्ट पर काम कर रहा हूँ और मेरे को 7 दिन के अंदर ये चीज़ें करनी है, तो अब आपको वो भी गाइड कर सकते हैं या सीनियर से बात कर सकते हैं। एंड इसके साथ साथ आप पर्सनल प्रैक्टिस का ध्यान रखें कि पर्सनल प्रैक्टिस भी आपको करनी है इसके अंदर। वो कैसे करेंगे, एग्जाम्पल के तौर पे अगर अकेडमी आपके घर के पास है तो आप वहाँ पर लगातार जितनी भी दिन अकेडमी होती है 5 दिन 6 दिन वहाँ जा सकते हैं। और अगर आपकी अकेडमी 2 से 3 दिन चलती है तो फिर आप एक पर्सनल ग्राउंड ढूंढें, मतलब जहाँ बच्चे कम आते हैं, जहाँ आप ऑलरेडी अकेडमी कर रहे होते हैं, वहाँ आप अपने आप को पर्सनली टाइम दें, जल्दी जाएं और जो आपको होमवर्क मिला है बड़े क्लब से उसको लिख के करना है। एग्जाम्पल के तौर पे आपका ऑन ड्राइव अच्छा नहीं है या आपका कवर ड्राइव अच्छा नहीं है, कुछ भी हो सकता है, एज ए बॉलर आपका रिदम अच्छा नहीं है, तो उसको आप अपने कोच से कंफर्म करें और उसके बाद उस पर काम करें उन्हीं 7 दिन के अंदर। तो धीरे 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 आपकी जो एबिलिटी है काम करने की, एक तो वो बढ़ जाएगी एंड साथ साथ ही आपके अंदर इंप्रूवमेंट आना स्टार्ट हो जाएगा। और 7 दिन का जो चार्ट बनाने का फायदा ये होता है कि पहली बात तो आप सुबह उठते ही आपके माइंड में ये नहीं होता कि यार मुझे कल क्या करना है। मेरे को भी अंदर बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन रहता था, सुबह उठता था अरे यार आज फिटनेस करूँ या ड्रिल करूँ या स्किल करूँ या क्या करूँ। कई बार हम कंफ्यूज हो जाते हैं, शायद आपके साथ भी ऐसा होता हो। तो एक तो कंफ्यूजन खत्म हो जाएगी। दूसरी बात, आपके माइंड के सामने जब गोल रहेगा ना तो आप ये बात लिख कर देख लेना, आप ऑटोमेटिकली एफर्ट ज़्यादा करते हो as comparison to other days, ये आप चेक कर लेना। फिर जब आप अपने आप को मेजर करते हो ना, फिर आपको पता लगता है कि यार मैं कितने पानी में हूँ। जब आपकी जो रेटिंग आती है ना वो 10 में से 2 नंबर की, 3 नंबर की, 4 नंबर की आती है और 7 8 9 10 तो भूल ही जाओ। और अगर आपकी रेटिंग ऑलरेडी 8 9 10 आ रही है तो आपको सिर्फ पेशेंस रखने की ज़रूरत है और कुछ नहीं। और अगर इससे कम आ रही है तो आपको अपने आप को डेवलप करना ही पड़ेगा, कोई और चांस नहीं है अगर आपने अभी इतने सालों से ये चीज़ नहीं की है तो। इसके अलावा मैं आपसे बताऊं, अब आपने ये समझ लिया कि यार 7 दिन का मुझे चार्ट बनाना है, I hope कि आपको अच्छा लगा होगा। अब क्या होता है कि फॉलो भी करना स्टार्ट करते हैं। तो मैं आपको इसमें कुछ अपने पर्सनल एक्सपीरियंस शेयर करता हूँ जो मुझे दिक्कतें आती हैं इसे फॉलो करने में। पहली बात तो 7 दिन का चार्ट बनाने में काफ़ी एनर्जी लगती है आपकी, काफ़ी माइंड लगता है कि यार मेरे को ये बनाना है, मेरे को वो बनाना है, बनाना इंटरेस्टिंग भी होता है। दिक्कत क्या आती है? दिक्कत सबसे पहले ये आती है कि हर वीक मेंटेन नहीं हो पाता, क्योंकि डेडिकेशन कम हो जाती है ना हमारी, इसलिए मेंटेन नहीं हो पाता। दूसरी बात, कई बार बोर लगने लगता है, अरे यार अब ये करो, अब वो करो, अब ऐसा करो, अब वैसा करो, ये चीज़ें होती हैं। कई बार क्या होता है कि कई बार शेड्यूल से चीज़ें नहीं हो पाती तो फ्रस्ट्रेशन आती है। और ऐसी 2-3 दिक्कतें आपको और आएंगे जब आप इसे फॉलो करेंगे। लेकिन इसका सोल्यूशन ये है कि आपको इससे चिपके रहना है, ये इसका सोल्यूशन है, इस चार्ट से चिपके रहना है आपने।
ये आपको बताएगा कि भाई तू जा किधर रहा है, तू कितनी मेहनत कर रहा है। जो हम लोग इतनी बड़ी बड़ी डींगे हाँकते हैं कई सारे प्लेयर्स की मेरा ये नहीं हुआ, मैं तो इतना तगड़ा प्लेयर हूँ, मेरा कोई सिलेक्शन नहीं हुआ। डींगे हाँकने वाले भी बहुत हैं और कुछ जेन्युइन भी होते हैं। जो डींगे हाँकने वाले होते हैं ना वो इनसे पकड़े जाते हैं, तो आपको पता लग जाएगा कि मैं कितना कर रहा हूँ। और ये दिक्कतें आएंगी। मुझे लगता है कि अगर आप फर्स्ट मंथ में फॉलो करते हैं तो क्या पता आप फर्स्ट वीक फॉलो कर पाएँ, अगले 3 वीक छूट जाए आपसे, कोई बात नहीं, फिर आप नेक्स्ट वीक पकड़े, फिर आपसे छूट जाएगा, फिर आप नेक्स्ट वीक पकड़े। मतलब इसको आपको अपनी आदत के अंदर डालना है, मतलब आपको इसको अपनी आदत के अंदर डालना है। जैसे आज हमारी खाना खाने की आदत है, पानी पीने की आदत है, हर चीज़ हम आदत से करते हैं। सुबह उठते ही ब्रश करते हैं, वो हमारी आदत है। इसी तरह इसको आदत में लेकर आना है। और ये आदत एक दिन में नहीं बनेगी, 7 दिन में नहीं बनेगी, इसमें टाइम लगता है। आप एक दिन फॉलो करेंगे फिर गिरेंगे, फिर नेक्स्ट वीक फॉलो करेंगे, फिर उसे छोड़ देंगे। लेकिन मैं आपको बता दूं, इस लड़ाई के अंदर ना आपके अंदर बहुत ज़्यादा इंप्रूवमेंट आ जाएगी, मैं आपको बता रहा हूँ। तो अब लड़ाई किससे? अब लड़ाई अपने आप से, राइट। तो आपको ये करना है। एक चीज़ आप और करें, एक तो पर्सनल प्रैक्टिस ज़रूर करें, क्योंकि आप काफ़ी समय से cricket खेल रहे हैं तो आपको पर्सनल प्रैक्टिस करना बहुत इंपॉर्टेंट है। एंड इसी के साथ साथ जब आपकी अकेडमी का ऑफ हो तो जब आपको टाइम मिल जाए तो आप या तो मैचेस खेलें एक्स्ट्रा, या फिर आप मैच सिमुलेशन करें। मैच सिमुलेशन में मतलब अपने आप अपनी अकेडमी से या अपने दोस्तों को जो भी cricket खेलते हैं 10-15 लड़कों को इकट्ठा करें, उसके बाद एक ग्राउंड बुक करें और वहां जाके उनके साथ प्रैक्टिस करें, मैच की तरह प्रैक्टिस करें कि ओपनिंग प्लेयर को इतने रन बनाने हैं, राइट, बॉलर्स को इतनी विकेट लेनी है, इसके अलावा 6 बॉलों में इतने रन चाहिए, लास्ट के 5 ओवर में 30 रन चाहिए, 2 विकेट हमारे हाथ में। तो ये मैच कंडीशन होगी। फिर उसके बाद आप वहाँ पर फील्डिंग सेशन भी लगा सकते हैं। तो ये आप महीने में ज़रूर करें, 1-2 बार तो ज़रूर करें। तो इससे आपकी जो क्वालिटी है, अगर आप सीरियस होकर करते हैं तो आप इंप्रूव करेंगे, और सीरियसनेस के साथ ही आप आगे बढ़ सकते हैं। चाहे आप नेट पे सीरियस होकर मैं प्रैक्टिस करेंगे तो अच्छा है, चाहे आप नेट करें, चाहे आप मैच खेलें, चाहे आप पर्सनल प्रैक्टिस करें, आप कुछ भी करें, जिम करें या कुछ भी करें, आपको सीरियस रहना ही पड़ेगा। उससे पहले चीज़ें आपके हाथ में नहीं आएंगी। अब इसी के साथ बात करेंगे हम play quality matches. Quality matches भी आपके हाथ में कि क्वालिटी कैसे प्रोड्यूस करनी है, चाहे आप टूर्नामेंट के मैच खेलें, चाहे आप प्रैक्टिस मैच खेलें। मैं राहुल द्रविड़ सर की आपको एक बात शेयर करना चाहता हूँ जो मैंने सुनी थी। राहुल द्रविड़ सर ने बोला था कि आप बहुत सारे मैचेस खेलो और सीखो कुछ ना तो आप इंप्रूव नहीं हो सकते, और आप कम मैचेस खेलोगे ना और अगर आप सीखोगे ज़्यादा तो आप डेफिनेटली ग्रो करोगे। मैं ये नहीं कह रहा कि आपको ज़्यादा मैचेस नहीं खेलने, आप ज़्यादा मैचेस खेलिए, बट आपके पास टाइम होना चाहिए कि यार मैं अपने आप को एनालाइज कर पा रहा हूँ कि नहीं कर पा रहा। क्या मैं लास्ट 10 मैचेस में एक ही तरह से आउट हो रहा हूँ? क्या लास्ट 10 मैचेस के अंदर या लास्ट 10 मैचेस के अंदर मेरे को स्टार्ट मिल जाता है बट मैं उसे कन्वर्ट नहीं कर पा रहा, बॉलर हो चाहे बैट्समैन। तो आपको ये चीज़ें समझनी पड़ेंगी। उसके बाद जो आपके कोच होते हैं तो उनसे डिस्कस कीजिए कि सर मैं लास्ट 10 मैच में रन नहीं कर पा रहा या मैं यहाँ आउट हो जाता हूँ, तो वो आपको सॉल्यूशन देंगे। फिर उस सॉल्यूशन पर आपको काम करना है, उसके बाद आपको मैच खेलना है। तो ये बात आपको ज़रूर ध्यान रखनी है कि आपके पास खुद का एक फीडबैक सिस्टम होना चाहिए जो आपको खुद क्रिएट करना पड़ेगा, या आप सीनियर से क्रिएट करवा सकते हैं उनसे बात करके। और अगर सीनियर सपोर्ट नहीं करते, कोच सपोर्ट नहीं करते इन चीज़ों पे, उन्हें ये लगता है कि ये जो चीज़ें हैं ये फालतू की चीज़ें हैं। तो आप खुद अपने लिए जिम्मेदारी लें और आगे बढ़ें। एंड इसके अंदर एक चीज़ मैं और ऐड करना चाहता हूँ, फिर वही वाली बात आती है सीरियसनेस वाली बात, कि आपको फील करना है कि आप बोर्ड ट्रॉफी का मैच खेल रहे हैं। कि जब आप बोर्ड ट्रॉफी खेलेंगे मानो, या ऊपर लेवल पर आप किसी भी लेवल पे खेलोगे, तो वहाँ की सीरियसनेस कैसे होती है, आप सुबह उठोगे तो आप वहाँ सुबह क्या फील करोगे, जब आप टीम के साथ रहोगे तो आप कैसे बिहेव करोगे, जब आप वार्म अप करोगे तो आपको कैसा फील होगा, फिर जब आप मैच खेलने जाओगे तो आप वहाँ कैसी बैटिंग करोगे, अपना 100% कैसे दोगे, जब आप आउट होकर आ जाओगे, कम रन बनाओगे तो आप कैसे लोगों से बिहेव करोगे। ये सारी बातें आपको महसूस करनी पड़ेंगी। और जब आप महसूस करोगे ना, तो जो लड़के मैचेस के अंदर सीरियस नहीं रहते, बकवास करते हैं, गालियाँ देते हैं, ना वो टूर्नामेंट के मैच में सीरियस रहते हैं, ना वो प्रैक्टिस मैच में सीरियस रहते हैं, तो आप उनसे थोड़ा अलग होना स्टार्ट हो जाओगे। आपको लगेंगे 15-20 मैच कि यार नहीं हो रहा, नहीं हो रहा, नहीं हो रहा, और ये करना बहुत मुश्किल भी है क्योंकि बाहर के जो सारे बच्चे हैं वो सब नेगेटिव हैं, कोई इस बात को नहीं समझता, मैंने देखा है। लेकिन जो मैं खुद अप्लाई करता हूँ वो मैं आपको बता रहा हूँ, जो मैंने खुद अप्लाई किया है ना वो मैं आपको बता रहा हूँ। मैं ऐसे फील लेके करता था, जैसे मैच से पहले वार्म अप करना, आज तक मैंने बिना वार्म अप के कोई मैच नहीं खेला। बॉलिंग से पहले या बैटिंग से पहले शेडो कर लेना या ड्रिल कर लेना, उसके बाद मैं बॉलिंग करता हूँ या उसके बाद बैटिंग करता हूँ, वो सारी चीज़ें करना। तो आपको महसूस करना है। अब आप अपने आप से क्वेश्चन पूछो कि जब मैं बैटिंग करने जाऊंगा बोर्ड के मैच में, अभी अगर आप वीडियो को देखते देखते ये सोचें तो आप कैसा फील करेंगे। आपके माइंड में 50 तरीके की बातें आ जाएंगी कि यार मैं ये करूंगा, आउट ना हो जाऊं, मैं जल्दी आउट ना हो जाऊं, सब देख रहे होंगे, ये सारी बातें चलती है ना। इन्हीं बातों को टैकल करना है। और आप टैकल कैसे करेंगे? जो आपके प्रैक्टिस मैचेस होते हैं उनके अंदर खुद क्वालिटी प्रोड्यूस करनी है आपको, कोई क्वालिटी प्रोड्यूस करने नहीं आएगा बाहर से। इसी तरह टूर्नामेंट का मैच हो चाहे कोई भी मैच हो, आपको खुद क्वालिटी प्रोड्यूस करनी है। उसके बाद मैच की रिपोर्ट बनाइए कि लास्ट 10 मैच में मैंने कितने रन बनाए। तो आपको देखना ही है कि मैंने लास्ट 10 मैच में कितने रन बनाए, मैं 100 कितने मैचेस के बाद करता हूँ, या एज ए बॉलर मैं 5 विकेट कितने मैचेस के बाद लेता हूँ, क्या क्या गलतियाँ मेरे अंदर आ रही हैं और क्या मैं अच्छा कर रहा हूँ। और मैं आपको एक बात बता दूं, सबसे बड़ी हम क्या गलती करते हैं कि हम लोग जैसे आउट होते हैं ना, हमारा दिमाग खराब हो जाता है। हम क्या करते हैं, हम ये सोचते हैं कि यार हर चीज़ खराब हो रही है, मुझसे ये नहीं हो रहा, मुझसे वो नहीं हो रहा, मुझसे ये नहीं हो रहा। आपको सिस्टम को अलग करना पड़ेगा। सबसे पहले आपको ये सोचना है रात में लिखते वक्त कि मैंने मैच में अच्छा क्या करा, उसके बाद ये लिखिए कि मुझे इंप्रूव क्या करना है। बस नेगेटिव वगैरह कुछ नहीं लिखना कि मैं ये नहीं कर पा रहा यार, पिछले 10 मैच से मैं वो नहीं कर पा रहा, तो आप वो कर ही नहीं पाएंगे क्योंकि आपका माइंड नेगेटिव होता जा रहा है। तो इसको सबसे पहली बात पॉजिटिव करना है आपने। तो ये आपको सारे पॉइंट समझने हैं। एंड अगर कोई भी पॉइंट मिस हो गया हो तो आप मुझे कमेंट में बता सकते हैं। तो दोस्तों ये था हमारा सीरीज का second video, and I hope कि आपको हमारा वीडियो पसंद आया होगा। एंड इस वीडियो के अंदर आपने जिस पॉइंट से भी कनेक्ट किया है आप हमें कमेंट में बता सकते हैं, और हमें साथ साथ ये भी बताइए कि आप अपने 7 दिन का चार्ट कब बना रहे हैं। और जैसा मैं हमेशा बोलता हूँ, अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो आपको पता है क्या करना है। और मिलते हैं हमारे थर्ड वीडियो में। With this, thank you so very much.